असलाम वालेकुम एंड वेलकम बेक टो न्यू वीडियो उम्मिद है आप सभी खेलत से होंगे देखिए जोद्पूर्फोर्ट को परना मैं दो विलोग तो बना ही चुका हूँ ये तीसरा और अंतीम विलोग है आप लोगों का प्यार और सपोर्ट बना रहा है तो मैं जेसल मेर की विलोग आपके लिए लाऊंगा तो उम्मिद करता हूं आप सभी लोग मुझे इसमें सपोर्ट करेंगे और लोगों तक विडियो सेर भी करेंगे शुक्रिया आप सभी लोगों का तो देखते हैं विडियो अब ही मैं पार्किंग में खड़ा हूँ और ये जो सामने देख रहे हूँ ना ये किले के पार्किंग है जो भी टूरिस्ट लोग अपनी गार्डिया वगेरा जो चीज बिलाते हैं वो यहीं पर पार्क करने के बाद वो किले के अंदर जाते हैं इसके बाद अंडर जाते हैं और मैं किले के थोड़ा अंदर आया है, सामने तो ए इसके अंदर वाला गेट है, काफी बड़ा ये गेट, इसका दरवाजा दिखाता हमें, यह देखे, इसका बहुत बड़ा दरवाजा देखे उपर देखे और इतना मजबूत दर्वाजा है कि देखिए जो आज तक भी सही सलामत खड़ा है तो वो कितना मजबूत होगा और मजबूती के लिए देखिए इसमें लोही की बड़ी बड़ी पीले लगा जो आजए है और काफी ज़्यादा लोग ना यहां पर भूनने के लिए आते हैं काफी दूर दूर से लोग आते हैं अब जब मैं ही इतनी दूर से यहां पर पहुँचा हूँ आप सभी लोगों क की यही लोगों का कमाने का तरीका है अर्मीं का यही तरीका है निका बेखिए एक बार और और सुन लीज्याओं विशन के वेश्भुसा बिर्ती वेश्टानी संस्कीर्टि इनकी वेश्भुसा में जलकती बहुत हैं जो लोग अपनी संस्कीर्टिन को Gesund सहा को बिलाते हैं वो कुछ नहीं बचा पाते हैं और ये देखिए, यहाँ पर एक बाजार बना रखा इनोंने, किले के अंदर ही है, लेकिन इसमें एक खास बात है कि लेडिज सामान ही जादा मिलता है, तो मेरे तो कोई मतलब का है नहीं, मुझे तो कोई सामान यहाँ से खरीदा नहीं है, लेकिन काफी जादा लोग यहाँ स खरीद कर ले जाते हैं वो भी एक पहचान के तोर पर कि इसको हम जोदपुर के किले से लाये थे और भई रखना भी चाहिए क्योंकि इन लोगों ने भी दुकान इसलिए यहाँ पर खोल लखी है और जो यह बाजार है इसकी जो दुकाने हैं उनके जो दर्वाजे हैं ना वो भी काफी बहत्री है हर चीज में कुछ ना कुछ अलग आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा यह च्छत्री यह टेबल और यह तक्या वगेरा जो गद्दे गलीचे यहाँ पर लगाए गए हैं यह सबी चीजें देखिए कितने अलग है मुझे तो आज भी ऐसे लगता है कि उस वक्त का टाइम देख जाए और आज का देख जाए तो काफी अलग है और यह देखिए यह तो खुबसूरती इसकी बिलकुल ही अलग है और अब आपको मैं ले आया हूँ इसके सस्त्र खाने की और जहां पर राजा माहरजाओं के सस्त्र रखे हुए हैं और जो फौज वगएरा थी उनके जो सस्त्र हैं उन सभी चीज़ें के मैं आपके लिए दिखा रहा हूँ यह देखिए जो यहां पर है ना यह तलवारें रखी हुई हैं और यह उन राजाओं की यादगार हैं जो अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं उनके महल उनके तलवार उनके हत्यार उनके सेनीकों के हत्यार उनके फोज के जो हत्यार थे तीर वगएरा भाला सब चीज़ें यहां पर रखी हुई हैं आप व्यूज चेक कीजिए अब मैं किले के बिलकुल उपरी छोर पर आया हूँ जो सबसे उपरा भाग है और इसलिए आया हूँ जिससे मैं जोदपुर का एक अच्छा सा व्यूज ले सकूँ देखिए यहां से पूरा जोदपुर बहुत ही खूब सूरत दिखता है चेक कीज़े आप यह व्यूज भी यहां पर राजिस्तान की जो लगू चित्र सेली है उसका जो लाइव टेली कास्ट किया जा रहा है यहां पर जिससे जो देश वी दोस्टे से लोग यहां पर गूमने आते हैं वो राजिस्तान की जो आर्ट है कला है उसको देख सकें और कोई वेक्ति अगर सीखना भी चाह सिख्ग भी सकता है इसमें जो भी चीजह हैस जो समने देख रहे हूं वह वह सभी राजस्थानैंपी और आर्ट ये इन लोगों ने खुद ने अभी बनाया है वहाँ पर कुछ सिक्वे वगहरा मैं फ warum घ्र्रुद तो मुझे पता भी नहीं है भी ये क्या चीज है आप लोगों को पता हो तो कॉमेंट सेक्शन में मेरे लिए बता देना और ये देखे सिक्के बहुत जबर्जस सिक्के है रुपए तक आने में तो बहुत कुछ बदल गया है और ये कुछ उस वक्त के ना बंदू के भी है वीडियो यहीं पर समाब करता हूँ आप लोगों का बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें और लोगों तक सेर करें